हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और JustEV के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। वेल, तारीख पे तारीख पे तारीख,
और यही होता रहा है मिलॉर्ड, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है।
कुछ इसी तरह से हम सब लोगों की मतलब टेस्टिंग हो रही है यहाँ पर अलग-अलग इलेक्ट्रिक कंपनीज की तरफ से। प्राइमरली यहाँ पर आज हम बात करते हैं ola electric के बारे में। भरोसा किया हम सब ने और डेट की डिलेज जो हो रही हैं, this is honestly speaking अब तो कुछ ज़्यादा ही होते जा रहा है। कुछ हद तक समझ में आता है कि भाई नई कंपनी है, फैक्ट्री सेटअप हो रहा है, तो भाई डेट ही क्यों अनाउंस कर रहे हो आप? सिंपल एनर्जी की तरह मतलब गायब ही हो जाते हैं, एक डेट बोलते कि चार महीने के बाद ही गाड़ी डिलीवरी होगी, बिंदास रह लाते। Like I if I exactly recall, Simple Energy की कंपनी ने जब अनाउंस किया था सिंपल वन, उन्होंने क्लियरली बोला था कि जनवरी के बाद हम लोग डिलीवरीज की टाइमलाइन शुरू करेंगे या डिलीवरी शुरू भी कर देंगे। But till that time you just have no hope. आप बिंदास रह गए हो कि भाई गाड़ी आएगी तब ही आएगी। और मैंने भी वहां पर भी nineteen forty seven rupees if I am not wrong deposit दिए, तो उसके बाद कोई अपडेट भी नहीं है। बट यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ola electric की, तो बॉस यहाँ पर बात पे बात पे डेट निकल जाता है। बोलते हैं कि सेकेंड राउंड ऑफ बुकिंग हो रही है, फिर से वहाँ पर डिले होता है कि बहुत ही ज़्यादा लोग एक साथ आ गए। ये सब समझ में आता है, technical issues and all the stuff. But honestly speaking गाड़ी की डिलीवरी की टाइमलाइन तो आपको एक प्लानिंग होती है कि भाई गाड़ी फर्स्ट नवंबर तक रेडी हो जाएंगे, उसके दस दिन के लिए हम लोग बफर टाइम रखेंगे, उसके बाद हम लोग डिलीवरी शुरू कर देंगे। क्या सोचकर कंपनी पता नहीं डिले पे डिले करते जा रही है। और अब जो फाइनल अभी जो रीजन निकल के आया है, कंपनी ने अभी बोला है कि due to ongoing global shortage of chipsets and electronic parts there are some unavoidable delays to your Ola S one delivery. अब ये समझ में नहीं आता है because you know smartphone industry में आप देखोगे तो करोड़ों फोन्स बिक रहे हैं, वहां पर भी वही चिपसेट्स की बात होती है। और जो जो ब्रांड स्मार्टफोन की ब्रांड अपनी प्राइसेस बढ़ा रही हैं वो बोल देते हैं कि हमारे पास चिपसेट की शॉर्टेज है जिसके लिए हम लोग प्राइस बढ़ा रहे हैं। मतलब दूसरे ब्रांड को फर्क नहीं पड़ रहा है क्या? आप सिंपल लॉजिक सोचिए, जिन्हें जहां पर इसका फायदा दिख रहा है वहीं पर इस लाइन को ये यूज करते हैं। और जब करोड़ों स्मार्टफोन की सेल्स हो रही हैं, जब लाखों दूसरे कार्स की सेल्स हो रही हैं, आप सोचिए कि ओला को जहां पर इनिशियल राउंड में बस पचास हजार तक मैक्सिमम गाड़ियां डिलीवर करनी है, क्या इन्हें भी शॉर्टेज लगेगी? I am not honestly believing this specific line, क्योंकि यहाँ तक जो मुझे लगा कि भाई सब डिलेज थे that is all acceptable. क्योंकि यहाँ पर अब मेरे हिसाब से क्या नुकसान होगा ना, जिन लोगों को Subsidy मिलनी थी वो भी नहीं मिलेगी, and that is a bigger problem. काफ़ी लोग थे जिन्होंने सोचा कि भाई जो एस वन है ninety nine thousand nine hundred ninety nine जो भी प्राइस थी वो एटी फाइव थाउजेंड में मिलेगी या फिर एटी थाउजेंड तक की प्राइस पॉइंट में मिलेगी because of the additional state subsidies. But Maharashtra जैसे स्टेट्स में तो Subsidies थर्टी फर्स्ट दिसंबर को खत्म हो रही है और अभी जो नया डिलीवरी टाइमलाइन निकल के आया है which is between fifteen to thirty first December, अब वहां पर भी मुझे तो भरोसा नहीं है because you know इतने बार अगर आप अपने टाइमलाइन चेंज कर लेते हो। क्या पता आप बोलोगे कि भाई महाराष्ट्र में किसी ने नागपुर से नहीं, सॉरी नागपुर तो नहीं, बट किसी ने शोलापुर से या फिर कोई भी जगह से लिया है और आप बोल दोगे कि भाई वहाँ पर तो डिलीवरी थोड़ा सा इश्यू है, हम लोग सिर्फ मुंबई में पहले प्रायोरिटाइज करेंगे, फिर पूना जाएंगे और उसके बाद लोनावाला जिसने भी ऑर्डर किया होगा उसके हम एक दो हफ्ते के बाद देंगे, and that guy won't get any kind of state subsidies क्योंकि उन्होंने अपना टाइमलाइन मिस कर दिया। अब यहाँ पर टाइमलाइंस गवर्नमेंट तो जो डेट करती है उसी के अंदर वो अपने सिस्टम को अंदर आपको Subsidy दे देगी, तो आप में से काफ़ी लोग सब्सिडीज भी मिस कर दोगे just because the company has delayed it. And इसके बेसिस के ऊपर के लोगों ने सोचा कि भाई नवंबर में गाड़ी आ जाएगी, Subsidy का भी क्लेम हो जाएगा, तो हमारे इसके हिसाब से मुझे इतने फाइनेंस का ही ज़रूरत पड़ेगा और उसके हिसाब से मैं इतना ही लोन ले लेता हूँ। और अब काफ़ी लोगों के इसमें भी इश्यूज आने वाले हैं। बट then ये था एक अनदर अपडेट जहां पर कंपनी ने वापस से बोला है कि भाई हम लोग यहाँ पर डिले करेंगे और यहाँ पर लोगों को ईमेल भी भेजा है कि भाई आपने बीस हज़ार रुपये तो पे कर दिया है, उसके बाद जो आपका डिलीवरी टाइमलाइन है वो अभी शिफ्ट हो गया है। आप लोग भी कमेंट करके बताइए कि भाई आपको क्या नया टाइमलाइन मिला है। अगर आपके पास एक प्रॉपर ईमेल है तो मुझे शेयर भी कर दीजिए और आपका जो अपडेटेड डेट है वो नीचे कमेंट में बताइए कि पहले क्या डेट था, अब क्या डेट है। तो I also wanted to see from all our viewers कि भाई कितना डिले दिख रहा है आपके अकाउंट के अंदर। अगेन ये था एक अपडेट जहां पर मुझे लगा कि भाई this is now getting unacceptable level, क्योंकि यहाँ ना कुछ हद तक समझ में आता है कि भाई इतना डिले हुआ, वी अंडरस्टैंड, बट देन इतनी ज़्यादा लेवल तक मूव करना मतलब कुछ गलती मुझे दिख रहा है। नॉनदलेस ये था एक कंप्लीट अपडेट ओला के अनदर अपडेट को लेकर, जहां पर another delay has been announced by the company, जहां पर आप गाड़ियों की डिलीवरी को भी लेकर भी डिले होने वाला है। दैट्स इट दोस्तों, मैं हूं अमित और यह है JustEV. अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल के वीडियोस को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए इसी तरह के फटाफट से अपडेट्स के लिए। Thank you and good bye.